हेलो गाइस, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है और UPTET exam 2019 के इस सीज़न में मैं आपके साथ आ, आपका बहुत ही जल्दी वो एग्ज़ाम होने वाला है, तो आप बहुत अच्छे से तैयारी कर रहे हैं I hope. MCQs ही लिए हैं मैंने यहाँ पर भी, लेकिन पैसेज में UPTET एग्ज़ाम में एक या दो पैसेज आते हैं जिन पर आधारित कुछ कंप्रिहेंसिव क्वेश्चंस होते हैं, ठीक है। तो उनको आज हमें समझना है कि किस तरह से आपको करना है, कौन से तरीके अपनाने हैं और ज़्यादा हेडेक उनको उनमें लेनी नहीं है, मैं आपको आज बताने वाला हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं आज। सबसे पहले गाइज आपके सामने जो भी डायरेक्शन आती हैं तो डायरेक्शन को आप अच्छे से पढ़ लिया करें, ठीक है। अब यहाँ पर है read the given passage carefully and answer the questions, question number 1 to 5. 1 to 5 इस पैसेज पर आधारित क्वेश्चंस दिए हुए हैं that follow by selecting the most appropriate options. मतलब सबसे उचित ऑप्शन को आपको यहाँ पर चूज करना है। मैं हाईलाइटर ले लेता हूँ ताकि आपको अच्छे से दिखाई दे, ठीक है। Antarctica is an icy continent in the south pole. देखिए सबसे पहले आप इसके दो तरीके होते हैं, या तो आप पैसेज को एकदम से आगे मतलब पढ़ के फटाफट पढ़ के एक बार में पढ़ के और आगे भाग जाएँ, उसके बाद में आप जो उस पर आधारित क्वेश्चंस दिए हुए हैं उन्हें समझें, ठीक है। या फिर आप पहले उनको पढ़ लें और फिर उसके बाद में पैसेज को पढ़ लें। हालाँकि मैं तो पहले क्वेश्चंस को पढ़ता था और उसके बाद में पैसेज पे आता था, तो मुझे थोड़ा सा ध्यान रह जाता था कि क्वेश्चन में ये बात पूछी गई थी तो इस बात पर ज़्यादा जोर देना है। तो चलिए वही करते हैं हम भी। सबसे पहले हम क्वेश्चन पूछ लेते हैं, देख लेते हैं। The word icy in the passage is a और एन। आइस क्या है, आईसी क्या है इसमें पैसेज के अंदर, तो क्या नाउन है, एडजेक्टिव है, एडवर्ब है, होमन, होमोनिम है। अब देखिए जनरली तो आईसी, आईसी लैंड है ना, आईसी, आईसी माउंटेन मतलब बर्फीला पहाड़, बर्फीली जगह, ठीक है। तो वहाँ हम इसको यूज़ कर रहे हैं एडजेक्टिव के रूप में, तो एडजेक्टिव यहाँ पर होना चाहिए, ठीक है। चलिए और सरसरी नज़र दूसरे पर डाल देते हैं। The word desert in the passage, passage के अंदर डेजर्ट है क्या, ठीक है। डेजर्ट वैसे किसको बोला जाता है, रेगिस्तान को बोला जाता है। तो वो निर्जन प्लेस जहाँ पर लोग बहुत कम ना के बराबर रहते हैं, जहाँ पर लोगों को वो फैसिलिटीज़, नेचुरल फैसिलिटीज़ नहीं मिल पाती, जहाँ लोग रह सकें, उस जगह को हम डेजर्ट बोलते हैं। तो खैर यहाँ इससे मतलब नहीं है, यहाँ ही पूछा गया कि ये नाउन है, प्रोनाउन है, तो ये जगह का नाम ही तो है, तो नाउन होना चाहिए। फिर भी हम देखेंगे पैसेज में कहीं दूसरा तो नहीं है। The word windiest in the passage is a, passage के अंदर जो विंडियस्ट वर्ड है ये आखिर क्या है, ठीक है।
वैसे हम पैसेज के अंदर जब पढ़ेंगे हो सकता है उसका मीनिंग कुछ और निकले, लेकिन अगर हम यहाँ देख रहे हैं तो इसका मतलब है ये विंडी, विंडी, विंडी का मतलब तूफान भरा। अब ये क्या है? तूफान भरा, तूफान भरा मौसम या हवा, तेज़ हवाओं वाला मौसम, तो विंडी वेदर, ठीक है। तो कैसा वेदर? विंडी। तो ये क्या हुआ? ये हुआ एडजेक्टिव, ठीक है। अब एडजेक्टिव में अगर हम इसको कंपैरेटिव में यूज करेंगे तो ई आर यूज करेंगे, यहाँ वाई का आई कर देते हैं, और अगर सुपरलेटिव में करेंगे तो ये ई एस टी लग जाता है, वाई का आई होके, ठीक है। तो ये एडजेक्टिव है। अब इसका मतलब क्या है कि सबसे ज़्यादा तूफान भरा, ठीक है। अगर हम यहाँ देखें तो ये सुपरलेटिव फॉर्म ऑफ एडजेक्टिव है, एडजेक्टिव की सुपरलेटिव फॉर्म है, बाकी ये वर्ब की तो नहीं है, पर फिर भी हम पैसेज में चलेंगे तो वहाँ हमें पता चलेगा इसके बारे में। Has Antarctica always been fixed in the South Pole? क्या अंटार्कटिका हमेशा से ही साउथ पोल में स्थित रहा? तो ये हम पैसेज के अंदर जब जाएंगे जब हमें पता चलेगा। Who are the earliest non inhabitants of Antarctica? Antarctica के जो अर्लीस्ट सबसे पहले रहने वाले जो जंतु थे, है ना, आवासीय लोग जो थे या जंतु थे, वो कौन थे? क्या वो अमेरिकन साइंटिस्ट थे, इंडियन साइंटिस्ट थे, या डायनासोर्स थे, या it has always been a desert, या हमेशा से ही वो डेजर्ट प्लेस रहा है, ठीक है। तो चलिए अब आते हैं हम पैसेज के अंदर, क्या कहा गया इसमें। Antarctica is an icy continent. Antarctica एक आइसी कॉन्टिनेंट है। एक सेकंड रुकिए। हम्म, Antarctica is an icy continent. अब देखिए यहाँ ये आइसी यूज हुआ और ये हुआ है कॉन्टिनेंट, महाद्वीप। तो महाद्वीप से पहले ये आइसी यूज हुआ है, मतलब ये महाद्वीप को मॉडिफाई कर रहा है, क्वालिटी बता रहा है, ये कैसा कॉन्टिनेंट, आइसी कॉन्टिनेंट, ठीक है। तो ये एडजेक्टिव है और हमारे जब क्वेश्चन था तो हम, हमने पहले ही समझ लिया, अब उसके आंसर हम एक साथ देंगे। In the south pole, south pole में, तो अंटार्कटिका साउथ पोल में एक आइसी कॉन्टिनेंट है, मतलब बर्फीला महाद्वीप है। It is covered by permanently frozen ground, ये हमेशा जमी हुई बर्फ से, अ, ढका हुआ रहता है। Is surrounded by water and is about 1.5 times bigger than the United States. और ये हम चारों तरफ से पानी से, अ, घिरा हुआ और पानी भी ऊपरी सतह पर बर्फी जमी रहती है। और आ, डेढ़ गुना बड़ा यूनाइटेड स्टेट्स के एरिया, क्षेत्रफल से ये डेढ़ गुना बड़ा है। The world's largest desert in an in Antarctica, और अंटार्कटिका में ये वर्ल्ड का, आ, सबसे बड़ा डेजर्ट है। डेजर्ट का मतलब जहां लोग नहीं रहते हैं, तो यहाँ डेजर्ट यूज हुआ है। चलिए आगे पढ़ते हैं। 98 of 98% of the land is covered with a continental ice sheet. अट्ठानवे परसेंट जमीन का अट्ठानवे परसेंट भाग वो कॉन्टिनेंटल आइस शीट से भरा हुआ है, मतलब से घिरा हुआ है। महाद्वीपीय जो आइसी, आइस की जो सीट है उससे भरा हुआ है, घिरा हुआ है। द रिमेनिंग पार्ट, और जो 2% है लैंड का, इज बैरन रॉक, वो आ, मतलब निर्जन चट्टाने हैं, वहाँ पर कुछ नहीं उगता, ना कोई रहता है। Antarctica has about 87% of the world's ice. Antarctica के अंदर 87%, टोटल वर्ल्ड की 87% आइस है। The south pole is seventh, the south pole is the seventh coldest, यहाँ पर ये सेवंथ है, ये गलत लगा है यहाँ पर, सेवंथ कोल्डेस्ट सबसे ठंडा, विंडिएस्ट सबसे ज़्यादा तूफान भरा हुआ। आप देखिए विंडिएस्ट वहाँ पर आया था तो एडजेक्टिव के रूप में हम देख रहे थे, और यहाँ भी ये एडजेक्टिव के रूप में है क्योंकि कोल्डेस्ट, विंडिएस्ट और ड्राइएस्ट मतलब सबसे ज़्यादा ठंडा, सबसे ज़्यादा तूफान भरा और सबसे ज़्यादा सूखा प्लेस है अर्थ पर। वैसे मैं आपको बता दूँ प्लेस से पहले ये तीन एडजेक्टिव यूज हुए हैं, कोल्डेस्ट, विंडिएस्ट और ड्राइएस्ट, ठीक है। लेकिन ग्रामर ये कहती है कि अगर एक से ज़्यादा एडजेक्टिव आते हैं किसी भी नाउन के साथ में तो उनका यूज़ नाउन के बाद में होना चाहिए। तो यहाँ पर place comma coldest comma windiest comma driest ये ग्रामेटिकली होना चाहिए था, लेकिन आ, मैंने आपको एक नॉलेज दी है, यहाँ इसमें कोई विवाद नहीं है। The coldest temperature ever recorded on earth, earth पर जो रिकॉर्ड किया गया सबसे ठंडा टेम्परेचर है was at the south pole, वो साउथ पोल पर है पूरे वर्ल्ड के अंदर। It reached as low as one, minus one twenty eight point six Fahrenheit और eighty nine point two two, यहाँ पर ये जीरो को हटा दीजिए, कोई ज़रूरत नहीं है इसकी, nine eighty nine point two two Celsius, मतलब इत माइनस डिग्री में ये टेम्परेचर है, या तो इसको हम फ़ारेनहाइट में कह लें या फिर इसको हम सेल्सियस में कह लें। देखिए फ़ारेनहाइट और सेल्सियस का ये फार्मूला होता है, मैंने क्योंकि आपके नॉलेज के लिए बता दिया है, यहाँ बताना चाह रहा हूँ। जो फार्म फार्मूला होता है यहाँ पर हम फ़ारेनहाइट को रखें, मतलब माइनस वन ट्वेंटी एट पॉइंट सिक्स और माइनस थर्टी टू, उसमें से थर्टी टू को माइनस कर लें और फिर उसकी गुणा कर दे फाइव अपॉन नाइन से, तो आपका निकल के आ जाएगा आंसर सेल्सियस में। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। On an average most of the Antarctica, Antarctica पर ज़्यादातर gets less than two inches of snow each each year, लगभग मतलब अंटार्कटिका पे अगर ऑन एवरेज देखा जाए तो दो इंच से थोड़ा कम हर साल जो बर्फ है वो कम हो जाती है। आल्दो यद्यपि साइंटिफिक एक्सपेडिशंस विजिट अंटार्कटिका, हालांकि साइंटिफिक जो वैज्ञानिक अभियान है वो उन्होंने विजिट किया है अंटार्कटिका पे, there are no permanent human residents, लेकिन वहाँ पर कोई भी परमानेंट ह्यूमन रेजिडेंट्स नहीं है। अंटार्कटिका पर कोई लोग परमानेंटली नहीं रहते, घूमने चले जाएं वो अलग बात है।
This is because of the extreme weather, और ये किस लिए है? क्योंकि वहाँ पर अत्यधिक मौसम जो है ठंडा है, विच इंक्लूड्स फ्रीजिंग टेम्परेचर, जो वहाँ पर हर चीज़ को जमाने वाला टेम्परेचर है, स्ट्रॉन्ग विंड्स, तेज़ हवाएँ, एंड ब्लिजार्ड, ब्लिजार्ड बोलते हैं तूफान, बर्फीला तूफान, ठीक है, बर्फीले तूफान को हम ब्लिजार्ड बोलते हैं। तो there are about four thousand seasonal visitors to Antarctica, लगभग अब तक चार हज़ार विजिटर्स अंटार्कटिका जा चुके हैं। Antarctica hasn't always been located at South Pole, Antarctica हमेशा साउथ पोल पर नहीं रहा। देखिए वहां पर क्वेश्चन आपका आया था क्या साउथ पोल पे हमेशा अंटार्कटिका रहा है, तो यहाँ पर क्या आंसर है? नो। इट हैज ड्रिफ्टेड, यह सरकता रहा, सरक गया, लाइक द अदर कॉन्टिनेंट्स, दूसरे कॉन्टिनेंट्स की तरह, and has range from the equator during the Cambrian period, Cambrian period के दौरान अबाउट 500 मिलियन ईयर्स, 500 मिलियन साल पहले टू द साउथ पोल, ये साउथ पोल पर आ गया था इक्वेटर से सरक सरक के, भूमध्य रेखा से सरक के। During the time of the dinosaurs, dinosaurs के समय, अब देखिए वहां पर पूछा गया था कि इनहेबिटेंट कौन सा था वहां पर, सबसे पहला अर्लीस्ट इनहेबिटेंट पूछा गया था। तो डायनासोर्स के समय अंटार्कटिका वाज मोर टेम्परेचर, अंटार्कटिका में ज़्यादा टेम्परेचर था, एंड हाउस्ड डायनासोर, और वहाँ पर डायनासोर्स के घर बने हुए थे, मतलब डायनासोर वहाँ पर रहते थे, एंड मैनी अदर लाइफ, और दूसरे अन्य जीवन भी रहता था। Now there is very little indigenous life, लेकिन अब तो वहाँ पर बहुत ही कम जीवन बचा है, मतलब अब वहाँ पर जो जीवन है वो ना के बराबर बचा है, ठीक है। अब हम पढ़ते हैं क्वेश्चन को। The word icy in the passage, passage के अंदर जो आईसी, अब तो आपको स्पष्ट हो गया होगा आईसी कॉन्टिनेंट यूज हुआ तो वहां पर, तो वो क्या है, एडजेक्टिव है, कॉन्टिनेंट की विशेषता बता रहा है आईसी, ठीक है। चलिए आपका सही ऑप्शन है यहाँ पर टू। नेक्स्ट देखते हैं, the word desert in the passage is a, desert जो है पैसेज के अंदर वो क्या है, वहां पर डेजर्ट क्या है, ये नाउन, प्रोनाउन या वर्ब या वर्ब, वही तो कहा गया वहां पर भी निर्जन स्थान जहां पर कोई नहीं रहता, तो क्या है ये नाउन है, ठीक है, प्लेस का नाउन नाम हुआ, तो आपका फर्स्ट ऑप्शन ठीक है। द वर्ड वर्ड विंडिएस्ट, विंडिएस्ट आया था ना वहां पे, विंडिएस्ट कोल्डेस्ट आए थे। इन द पैसेज, पैसेज के अंदर क्या है, तो second form of the verb, क्या वर्ब की सेकंड फॉर्म है, बिल्कुल गलत। Superlative form of adjective, adjective की सुपरलेटिव फॉर्म है, क्योंकि जब भी ई एस टी लगेगा सुपरलेटिव डिग्री में तो वो एडजेक्टिव में ही होता है, वो एडजेक्टिव की फॉर्म होती है, पॉजिटिव डिग्री भी, सुपरलेटिव भी और कंपेरेटिव भी, ठीक है। पॉजिटिव तो मूल एडजेक्टिव होता है और जब उसमें ई आर जोड़ देते हैं तो वो कंपेरेटिव बन जाता है, और जब उसमें ई एस टी जोड़ देते हैं वो सुपरलेटिव हो जाता है। तो बाकी एडवर्ब के साथ तो सुपरलेटिव डिग्री होती नहीं है, ना ही नाउन के साथ में पॉजिटिव फॉर्म है ये, ठीक है। तो आपका करेक्ट ऑप्शन क्या है, टू। चलिए आगे, has Antarctica always been fixed in the south pole, क्या हमेशा से रहा है ये साउथ पोल पर, जबकि वहां बता दिया गया है कि ये पाँच सौ साल पहले, 500 मिलियन साल पहले कैम्ब्रियन पीरियड में ये भूमध्य रेखा से सरक कर साउथ पोल पर आ गया था। तो आपका आंसर क्या हो गया? नो। तो आपका आंसर है two. Who are the earliest non inhabitant of America? America में सबसे पहले वाले रहने वाले इनहेबिटेंट्स कौन से थे? तो उसमें पता था, पैसेज में पता चल गया हमें, तो अमेरिकन नहीं थे, अमेरिकन भी गलत है, इंडियन भी गलत है, तो कौन थे? डायनासोर्स थे वहाँ पर, जब वहाँ का टेम्परेचर थोड़ा सा ज़्यादा था। ठीक है, तो आपका यहाँ पर आंसर है थर्ड। ठीक है, चलिए अब नेक्स्ट पैसेज को देख लेते हैं। Read the given passage carefully and answer question number six to ten. यहाँ आपको आंसर देना है। द फर्स्ट थिंग, पहली चीज which is a scholar should bear in mind, जो स्कॉलर को, विद्वान को अपने दिमाग में बिठा लेनी चाहिए, इज है that a book ought not to be read for mere amusement. उसे केवल एम्यूजमेंट के लिए नहीं पढ़ा जाना चाहिए, मतलब खुद को आनंदित करने के लिए केवल बुक को नहीं पढ़ना चाहिए, जहाँ तक की बात है स्कॉलर की, विद्वान की। हाफ एजुकेटेड पर्सन, कम पढ़े लिखे लोग, read <coughs> sorry for amusement and are not be to be blamed for it. कम पढ़े लिखे लोग तो इसको एम्यूजमेंट के लिए पढ़ते हैं और उनको ब्लेम भी नहीं किया जा सकता। दे आर इनकेपेबल, मैंने इसको थोड़ा सा रंग कलर इसलिए चेंज किया है क्योंकि आपका ही ऑप्शन में आएगा, तो इसको ध्यान से देखिए। They are incapable for appreciating the deeper qualities, वो जो उनकी जो गहराई ली हुई जो क्वालिटीज़ हैं उनको अप्रिशिएट करने में असमर्थ होते हैं। That belong to really great literature, जो क्वालिटी लिटरेचर से संबंधित होती हैं उनको वो अप्रिशिएट नहीं कर पाते हैं, उनको अच्छे से वो नहीं समझ पाते हैं, उनको कंप्रीहेंड नहीं कर पाते हैं और ना ही उनकी प्रशंसा कर पाते हैं। आगे पढ़ते हैं। बट अ यंग मैन, लेकिन एक नवयुवक, who has pass through a course of university training, जो यूनिवर्सिटी ट्रेनिंग के कोर्स से गुजर कर गया है, शुड डिसिप्लिन हिमसेल्फ, उसको खुद को अनुशासित करना चाहिए एट एन अर्ली डेज, शुरुआती दिनों में ही, never to read for mere amusement, उसे कभी भी केवल एम्यूजमेंट के लिए नहीं पढ़ना चाहिए। And once the habit of discipline, और जब अनुशासन की हैबिट एक बार हो जाती है तो हैज बीन फॉर्म <coughs> सॉरी हो जाती है तो he will find it impossible to read for mere amusement, तो फिर उसके लिए मुश्किल हो जाता है, इम्पॉसिबल हो जाता है, असंभव हो जाता है कि उसको वो एम्यूजमेंट के लिए पढ़े, क्योंकि अब उसको डिसिप्लिन की आदत हो चुकी है। He will then impatiently throw down any book, फिर वो ऐसी बुक को हटा देता है फ्रॉम विच, जिससे he can not obtain intellectual food, जिससे उसको बौद्धिक आहार की प्राप्ति नहीं होती है। The book which does not make an appeal to the higher emotion, और वो बुक जिसमें हायर इमोशन की अपील नहीं होती है, मतलब उच्च भावना की अपील नहीं होती है, एंड टू हिज इंटेलेक्ट, या उसकी बौद्धिक क्षमता को, वो बौद्धिक क्षमता के लिए कोई वो यूजेबल नहीं होती है, तो ऐसी बुक को वो हटा देता है। बट ऑन द अदर, लेकिन दूसरी तरफ द Habit of reading for amusement, amusement के लिए पढ़ने की जो आदत है, अगर हम किसी बुक को केवल आनंद के लिए पढ़ें, जैसे नॉवेल्स लोग पढ़ते हैं, 24 घंटे लगे रहते हैं नॉवेल्स पढ़ने में, है ना, और उनमें बस सब कुछ छोड़ देते हैं, वो एकदम से एंड करके मानते हैं, लेकिन उससे मिलता क्या है, केवल एम्यूजमेंट। तो एम्यूजमेंट की जो पढ़ने की हैबिट है एम्यूजमेंट के लिए, becomes with thousands of people, हजारों लोगों को एग्जैक्टली द सेम काइंड, वो बिल्कुल ऐसी आदत बना देती है एज वाइन ड्रिंकिंग, जैसे शराब पीने की आदत होती है, या ओपियम स्मोकिंग, या अफीम पीने की आदत जो होती है। तो it is like a narcotic, तो ये आदत नार्कोटिक की तरह है। अगर हम बुक को केवल एम्यूजमेंट के लिए पढ़ रहे हैं तो नार्कोटिक क्या होता है, नशा। Something that he helps to, that helps to pass the time, और जो केवल वो एम्यूजमेंट उनको केवल अपने जीवन को काटने के लिए, पास करने के लिए, समय को पास करने के लिए होता है, उससे उसको बौद्धिक, कोई भी बौद्धिक प्राप्ति नहीं होती है। आगे देखते हैं, something that keeps us perpetual condition of dreaming, और वो जो स्थिति है, जो नार्कोटिक की जो स्थिति है, वो उसको परपेक्चुअल, परपेक्चुअल का मतलब होता है लगातार, कंटिन्यूअस, तो उसको लगातार उस कंडीशन में, ड्रीमिंग की कंडीशन में, मतलब सपने की कंडीशन में हमेशा उलझा कर रखती है। समथिंग दैट इवेंचुअली, जो अंततः, यहाँ पर इवेंचुअली का मतलब है अंततः, results in destroying all capacity of thought, जो विचारों की सारी क्षमताओं को नष्ट करती कर देती है, का परिणाम बन जाती है। गिविंग एक्सरसाइज, और वो केवल एक्सरसाइज देती है to the surface part of mind, brain का जो सरफेस पार्ट होता है केवल उसी को ही वो एक्सरसाइज देती है। And leaving the deeper spring of feeling, और वो भावनाओं के उस गहरे स्प्रिंग को छोड़ देती है, उस भावनाओं के उस गहरे झरने को के आकर्षण को छोड़ देती है। And the higher faculties of perception unemployed, और जो विचारों की, विचारों की जो उच्च कोटि की, आ, विचारों के जो उच्च कोटि आ, की क्षमता होती है, योग्यता होती है, वो अनएम्प्लॉयड हो जाती है, मतलब वो अयोग्य हो जाती है, वो क्षमता अयोग्य हो जाती है जो विचारों की है, ठीक है, मतलब यूजलेस हो जाती है। समझ आ गई बात, ये यूजलेस हो जाती है, विचारों की जो योग्यता है वो एकदम से यूजलेस चली जाती है। चलिए इस बार हमने पैसेज को पढ़े, पहले पढ़ लिया है, अब हम क्वेश्चंस को देखते हैं। तो दोनों तरीके मैं आपको करा चुका हूँ यहाँ पे, मतलब यहाँ पर आपको मैं दिखा, दिखा रहा हूँ। The writer believes that half educated person are not able to. Writer believes, देखिए सबसे पहले आप पैसेज को या तो ये करें कि दो बार पढ़ लें, उसके बाद में आप क्वेश्चंस पे आ जाएँ, या क्वेश्चन को एक बार पढ़ लें और उसके बाद में पैसेज पर आ जाएँ। तो जो तरीका आपको अच्छा लगता है आप प्रैक्टिस कीजिएगा अपने वहाँ से जहाँ भी आपको पैसेज मिले और उन पर कॉम्प्रिहेंसिव क्वेश्चन मिले तो उन पर आप प्रैक्टिस कीजिएगा, जो आपको ईजी लगे वो आप कर सकते हैं। तो द राइटर बिलीव्स, राइटर विश्वास करता है the half educated person are not able to, half educated person able नहीं होते हैं किसके, एंजॉइंग वाइन ड्रिंकिंग, शराब पीने को एंजॉय करने के, या एंजॉय ड्रीमिंग, या सपनों को एंजॉय करने में, या थिंक प्रॉपरली, अच्छे से सोचने में, या appreciate hidden qualities of admirable literature, जिस लिटरेचर की प्रशंसा होनी चाहिए उसकी छिपी हुई क्वालिटी को अप्रिशिएट करने में वो, उसकी प्रशंसा करने में वो असमर्थ हो जाते हैं। तो आपका जब आपने पैसेज पढ़ा है तो बिल्कुल स्पष्ट है कि आपका फोर्थ सही है। ठीक है, चलिए the word narcotic in the passage, passage के अंदर जो नार्कोटिक वर्ड है वो किसके लिए यूज हुआ है? नशे के लिए तो यूज हुआ है, वो जो आदत है, है ना, जिसे हम बोलते हैं व्यसन, तो वो व्यसन ही तो है, गलत हैबिट, वो नार्कोटिक की तरह तो होती है, नशे की तरह। तो लिटरेचर से इसका मतलब नहीं है, इंटॉक्सिकेंट से मतलब है। इंटॉक्सिकेंट बोलते हैं जिससे नशा होता है। तो आपका टू ऑप्शन एकदम करेक्ट है। चीप बुक्स का जिक्र नहीं है वहाँ पर, इंटेलेक्चुअल एक्सरसाइज भी नहीं है। चलिए, think the phrase the higher faculties, higher faculties का मतलब क्या है? फ्रेज जो दी हुई है, फ्रेज किसको बोलते हैं? शब्द समूह, शब्दों का समूह मिलकर एक अर्थ निकालता है तो उसको हम फ्रेज बोलते हैं। इन द एक ही सेंस में उसको यूज किया जाता है, एक ही उद्देश्य के लिए उसको यूज किया जाता है। इन द पैसेज, पैसेज में हायर फैकल्टीज का मतलब क्या है? तो the different departments in the university, university में जो अलग अलग डिपार्टमेंट है उनके लिए, वैसे फैकल्टी हम डिपार्टमेंट को ही बोलते हैं, लेकिन पैसेज में जब हमने पढ़ा है तो वहाँ पर फैकल्टी का मतलब डिपार्टमेंट से नहीं है। Different ways of enjoying thing, या चीज़ों को, आ, जो, आ, चीज़ों को अलग-अलग ढंग से, अलग-अलग तरीके से एंजॉय करना, या mental power of higher order for understanding great literature, या उस महान लिटरेचर को समझने के लिए उच्च कोटि की मानसिक क्षमता होना। तो बिल्कुल आपका करेक्ट क्या निकला, आप समझ गए होंगे खुद ही कि पैसेज के अंदर इस बात का जिक्र हुआ है, तो हायर फैकल्टी ऑफ माइंड, ठीक है। और superficial part of mind, mind का सुपरफिशियल पार्ट, इसका कहीं कोई जिक्र पैसेज में है ही नहीं। तो आपका करेक्ट ऑप्शन क्या है? Third. The word eventually in the passage, passage के अंदर इवेंचुअली का कहाँ यूज हुआ है? इवेंचुअली रिजल्ट्स, ठीक है। चलिए तो चलते हैं एक बार पैसेज में। Eventually results in destroying all capacity of thoughts, ये सभी प्रकार की, जो थॉट्स की क्षमताएँ हैं उनको नष्ट करने का परिणाम बन जाता है अंततः, ठीक है। तो यहाँ पर देखते हैं हम आफ्टर सम टाइम, क्या सम टाइम के लिए यूज हुआ? एट लास्ट, एट लास्ट का मतलब अंततः, ठीक है। तो आपका करेक्ट ऑप्शन होगा यहाँ पर दो, इसमें ज़्यादा सोचने की जरूरत है नहीं, ये यूज हुए नहीं है। द वर्ड अनएम्प्लॉयड, अनएम्प्लॉयड का किस तरह से वहाँ यूज हुआ है? अनएम्प्लॉयड का मतलब ऐसा होता है बेरोजगार, ठीक है। बेरोजगार का मतलब जिसका कोई यूज नहीं है, जिसके पास काम नहीं है, उसको कोई वैल्यू भी नहीं देता है, मतलब वो अनयूज्ड है, ठीक है। तो क्या हो गया आपका ऑप्शन मिल गया मेरे से ही आपको आंसर, तो अनयूज्ड आपका सही आंसर है। जॉबलेस का मतलब नहीं है वहाँ पर पैसेज में, इन सर्च ऑफ एम्प्लॉयमेंट का भी मतलब नहीं है, नॉट वर्किंग का मतलब नहीं है, तो आपका फोर्थ ऑप्शन एकदम सही है। तो गाइस दोनों तरीके मैंने आपको बता दिए हैं, जिन तरीके से भी चाहें आप पैसेज को निकाल सकते हैं और आप अच्छे से तैयारी कीजिए। और देखिए आपको प्रैक्टिस तो आपको करनी ही होगी और आप, आप मेहनत कर रहे हैं तो पूरी तरह से अपने आप को झोंक दीजिए, पूरी डेडिकेट कर दीजिए स्टडी में, क्योंकि अब आपके पास में केवल 20 दिन है और 20 दिन में आप धड़ाधड़ धड़ाधड़ जितना आपको टाइम जितना निकाल सकते हैं उतना टाइम आप निकालिए और 20 दिन के बाद में आपका एग्जाम आपके हाथ में होगा। तो चलिए गाइस मिलते हैं इसी विशेष के साथ में कि आप अच्छे से तैयारी करें और अच्छे से सफल हो जाएं। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं। Till then bye bye, take care.